कि नमस्कार स्वागत है आपका हमारे चनल पर इलेक्शन कमीशन के बड़े फैसले के बाद मुखे मंत्री एक नाश्चिंदे के गुट ने अब चुनावचिन सौपे हैं इलेक्शन कमीशन के लिए आपके लिए बता दें कि जहां एक तरफ दोनों पार्टियों यानि कि दो धड़ों को लेकर फैसला सुना चुका है इलेक्शन कमीशन जहां एक तरफ उद्दव ठाकरे के गुट को चुनावचिन और नाम दे दिया गया है इलेक्शन कमीशन की तर महाराश्ट्र के मुख्यमंत्री एक नाश्चिंदे के गुट को इसी के साथ हम आपको ये भी बता दें कि एक नाश्चिंदे के गुट और उद्व ठाकरे के गुट को अब नाम दे दिये गए हैं अब बाला सहाइब की शिवसेना कहा जाएगा यानि कि अब दोनों गुटों को इलेक्शन कमीशन की तरफ से नाम दे दिये गए हैं आने वाले तीन नवंबर को होने वाले उपचुनाव को लेकर आपको लिए बता दें कि उस तरीके से शिवसेना को लेकर ये जो दो धड़े हुए थे इसके बाद लगातार समस्या बनी हुई थी कि दोनों गुटों को आखिरकार क्या नाम मिलेगा और क्या सज़ेशन जो है वो दिये जाएंगे इलेक्शन कमीशन की तरफ से पहले ये मामला कोर्ट में गया और उसके बाद इलेक्शन कमीशन ने इस पूरे मामले प कल्प में चमकता सूरज धाल और तलवार और पीपल का पेड़ सौपा है यानि कि यह जो तीन चुनाव चिन हैं यह दिये गए हैं चुनाव आयोग को देखना एहम रहेगा कि इन तीनों में से किस पर महौर लगाता है चुनाव आयोग और किस महौर को लेकर आने वाले चुनवाई हुई तो इलेक्शन कमीशन ने पार्टी का जो तीर कमान का चिन है चुनाव चिन है पार्टी चिन है उसे और शिपसिना के नाम को दोनों को ही रद कर दिया गया था जिसके बाद एक नाश्चिंदे और उद्दव ठाकरे के गुट को यह सुझाव दिया गया है पार्टी चिन दे दिया गया है चुनाव चिन दे दिया गया है तो वहिं दूसरी तरफ अब एक नाश्चिंदे को कौन सा चिन मिलेगा इस पाथ पर पूरा सवाल खड़ा होता है आपके लिए वता दें कि जहां एक तरफ अभी तक चुनाव चिन नहीं मिला है इसे ना प्रमुक बाला साथ ठाकरे के मजबूत हिंदुत्व वाले विचारों की आखिरकार में जीत हुई है जिस तरीके से ये ट्वीट किया गया है महारास्ट के मुख्यमंत्री एक नाश्चिंदे की तरफ से इस फोटो में आप देख सकते हैं कि जहां एक तरफ हिंदु ह स sincerity समराठ बाला साथ ठाकरे बैठे हुए है और उनिंके पास बैठे हुए हैं हैं एक नाश्चिंदे उनका हाथ पकड़कर और इसी फोटो को डालकर उन्होंने कहा है के हिंदुत्य के विचारों की जीत हुई है वाला साथ ठाकरे की यानिकि एक तरफ चुनाव चिंद नह शिवसेना पर अधिकार की लड़ाई 20 चुनाव आयोग से पार्टी के नाम और चुनाव के चिन पर रोक लगा दी गई तो वहां दोनों गुटों को नाम दे दिया गया है शिवसेना के उद्दव ठाकरे धड़े को अब शिवसेना उद्दव बाला साथ ठाकरे के नाम से जा शिंदे धड़े की अभी तक पार्टी का चुनाव चिन आवंटित नहीं किया गया है क्योंकि चुनाव आयोग ने पार्टी से तीन नए विकल्प देने को कहा है इससे पहले शिंदे गुट दुवारा प्रस्तावित गदा तिर्शूल और चुनाव आयोग ने खारिच कर दिया था क्योंकि ये धार्मिक प्रतीक थे याने की तीन अगर प्रतीकों की बात हो रही है जिसमें कल उद्दव ठाकरे ने भी अपने प्रतीक जो है वो सौपे थे जिसमें से एक मशाल भी एक था और मशाल पर महर चुनाव आयोग की तरफ से लगा दी गई है तो इसी ब 11 ऑक्टूबर तक चुनाव प्रतीकों को सम्मिट करें एक नाश्शिंदे जिस पर आज उन्होंने सुनवाई कारवाही करते हुए ये तीन जो चुनाव प्रतीक हैं ये सौप दिये गए हैं इलेक्शन कमीशन को जिसमें एक चमकता हुआ सूरज है ढाल है तलवार है और प महाराश्टर के मुख्यमंत्री ने कहा है कि हिंदू हिर्दै बाला साथ ठाकरे के विचारों की जीत हुई है तो इससे पहले महाराश्टर के मुख्यमंत्री देविंद फड़नवीस ने भी इस पूरे मामले को लेकर ट्वीट किया था और मीडिया से बात करते हुए बयान दिया था जिस पर उन्होंने कहा था कि एलेक्शन कमीशन के दुआरा शिवसेना और पार्टी प्रतीक यानि कि चुना प्रतीक पर बैन लगा देना या फिर यथा स्थिती बनाके रखने की बात जो कही गई है वो इसलिए कही गई है और हमें इस बात से कोई भी आश्र नह कर लगातार देखी जा रही थी जहां एक तरफ उद्दव ठाकरे का कहना था कि शिवसेना के ऊपर उनका अधिकार है क्योंकि उनके पताजी के दुवारा शिवसेना बनाई गई थी और ये उनका अधिकार है तो वहीं दूसरी तरफ सविधान का जिक्र करते हुए मुख्य ये उनके मंत्री एक शिंदे ने कहा था कि हमारे पास सविधान की आधार से हम चलना चाहते हैं और हमारे पास सांस dwอविधायों की संख्या जादा है और कहीं इस तरीके से जो दो Online सिवसेना के हुए जहां एक तरफ उद्दव ठाकरे ने अपना अस्तित्व बताया और आखिरकार उपचुनाव से पहले इलेक्शन कमीशन ने इस पूरे मामले को अब निपटा दिया है जहां एक तरफ उद्दव ठाकरे को चुनाव चिन और पार्टी का नया नाम सौब दिया है घोशना कर दी है तो वहीं दूसरी तरफ अब एक नाश्चिंदे की पार्टी या महाराष्ट में काफी जादा एहम माने जा रहे हैं जो की अंधेरी इस्ट में होने वाले हैं आपके लिए बता दें कि जहां जो मई से पहले जो कुर्सी है ये खाली पड़ी है और इस पर 3 नवंबर की जो तारीक है वो चुनाव आयोग की तरफ से दी गई है पहली बार हो रहे हैं जब से महाराष्ट के मुख्य मंत्री बने हैं एक नाशिंदे यानि की अब दोनों ही पार्टियों को दिखानी पड़ेगी अपनी ताकत के आखिरकार महाराष्ट की जनता का है साथ किसके साथ जहां एक तरफ उद्दर ठाकरे को एंसीपी और कॉंग जो विधायक हैं आज तक वो एक नाशिंदे के गुट में रहे हैं जिस तरीके से जून से ये तमाम जो चीज़ें हैं वो निकल कर सामने आई कि कैसे 40 से जादा जो विधायक हैं वो उद्दर ठाकरे को छोड़कर एक नाशिंदे के साथ चले गए और उन्होंने ख्यके से हमने तमाम ओर बी चीज़ें देखी हैं बीमसी के चुनाफ भी आने वाले समय में आने वाले हैं और इसको लेकर भी लगातार एकनास्सिंदे ने कहा है कि इस बार वो फिर से एक बार काविज होंगे बीमसी की कुरसी पर तो वहीं दूसरी तरफ बीजेपी का कहना है कि उद्धव ठाकरे को हम इस गुर्दी से हटा कर रहेंगे क्योंकि शिवसेना ने किया है पच्चिस से जारा सालों तक बीमसी पर राज कैर इस पूरे मामले पर आपकी जो भी राय हो आप हमें कॉमेंट करके जरूर बताइए धन्यवाद